आपका स्वागत करती हूँ हमारे चैनल हेल्थ इस वेल्थ पर दोस्तों आज मैं आपको बताने वारी हूँ सोराइसिस की बिमारी से निपटने के लिए कुछ घरेलो उपचारों के बारे में सोराइसिस एक प्रकार का बॉड़ी संक्रमन होता है यानि की इस बिमारी के अंतरगर्ध हमारी शरीर के किसी भी हिस्से पर एनरजी हो सकती है संक्रमन हो सकता है या फिर रेडनेस हो सकती है और इसी रेडनेस में काफी ज्यादा इचिंग यानि की खुझले भी होती है चलिए आज जानते हैं कुछ ऐसे घरेलू उप्चालों के बारे में जो सोराइसिस की परिशानी से आपको बहार निकाल सकते हैं दोस्तों अगर आप सोराइसिस से पीडित हैं तो रोजाना कम से कम चार से पांच दिन के लिए एक ग्लास करेली की जूस के अंदर नीमो का रस मिलाकर लगातार सुभे खाली पेट जरूर सेवन करिए ऐसा करने से सोराइसिस की बिमारी में आपको काफी ज्यादा आराम मिल सकता है इसी के साथ साथ अगर आपकी बॉड़ी पर काफी ज्यादा रैशिस हो रहे हैं तो उन्हें दूर करने के लिए ओली बॉल से अपनी बॉड़ी पर मसाज करिए ऐसा करने से आपको ठंडक और राहत दोनों ही मिलती है सुराइसिस से निपटने के लिए आप चाहें तो हल्दी पाउडर और नीमू के रस को आपस में मिक्स करके लेप बना कर भी अपने संक्रमन की जगा पर लगा सकते हैं ऐसा करने से आपको ठंडक का अनुभव होता है और वो संक्रमन ठीक होने में भी आपको काफी मदद मिलती है इसी के साथ साथ तरबूस की जूस का सेवन आप रोजाना कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो सेब का सेवन भी रोजाना कर सकते हैं अपनी डाइट पर ध्यान रखिए ज्यादा तेल मसारे वाला खाना मत खाईए और ज्यादा से ज्यादा पानी बीजे ये सारी चीजे सोराइसेस की बिमारी से आपको बहार निकालने के लिए मददगार है मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ